हमने जो है सरकार को हराया, हमने नगर विकास मंत्री को उनके ग्रे ग्रे च्छित्र में राया, हमने मुख्य मंत्री को हराया आप कहा रहे हैं कि आपने सरकार को हराया, आपने मुख्य मंत्री को हराया, लेकिन निगम में आने के बाद आप हार गए? आपके गाड़ी कितने साल चलती है, सर, कितने साल चलती है, मेरी गाड़ी तो अभी 10 साल हो गए, चल रही है, बड़ी है गाड़ी चल रही है, आपके गाड़ी 10 साल चल ली है, लेकिन निगम ने जो गाड़ी 2021 में परचेच की, वो खराब हो गए, अभी तो विवस्ता की बा की पत्नी थी तो उनको नहीं रखना चीए था मेर की जिम्मेदारी नहीं बनती है यह साइन ये करेंगे सब कुछ ये करेंगे सोदा ये करेंगे तै ये करेंगे पेमंट ये करेंगे हैं और मेर की जिम्मेदारी होगी है दोस्तों आप सभी को नमस्कार हमने हरिद्वार नगर निगम में जब घुमना शुरू किया तो वहाँ एक चीज देखी कि कुछ गाड़ियां थी जो गाड़ियां 2021 में पर्चेस थी और रेजिशन उनका 2021 में था और वो गाड़ियां बिल्कुल ही खराब हो गए थी हमने आपको तस्वीरे भी दिखाई सब कुछ आपको बताया सवाल यह है कि आखिर यह जिम्मदारी लेगा कौन कि जो गाड़ी 2021 में रेजिशन जिसका होता है वो गाड़ी खराब हो गई और उसको कूड़े के भाव या कूड़े के तरीके से उसको रख दिया गया आज अशुक शर्मा जी हमार साथ है आप हमें जवाब देगे क्योंकि जवाब दे कहीं ने कहीं आपकी बनेगी अगर हम 2021 के गाड़ी की बात करें तो आपके गाड़ी कितने साल चलती है अब दस साल हो गए, चल रही है बड़ी है गाड़ी चल रही है आपकी गाड़ी दस साल चल ली है लेकिन निगम ने जो गाड़ी 2021 में परचेच की वो खराब हो गए अब तो वेवस्ता की बात है वेवस्ता करनी चाहिए अदिकारियों को अच्छे से मेंटेन रखना चाहिए उन्हें अधिकारियों को मेंटेन करना चाहिए जब मेयर आपकी पत्नी थी तो उनको नहीं रखना चाहिए था मेयर की जमेदारी नहीं बनती है यह अगर सरकार हमारी कांग्रेस की होती ना परदेश में भी तब तो आप मेर को थोफ सकते थे ये बात कि आपके कारकाल में ऐसा हुआ लेकिन यहां तो सरकार जो है उन लोगों की थी जो जिन्नों ने मेर को पांच साल पूरा दुस्मन समझ के रखा यहां तो अगर मेर साब ने का इस जमीन पर कपज़े करती हो और कॉंग्रेस की अगर सरकार है तो मेर कॉंग्रेस का होगा तब ही काम हो पाएगा किसी ओर दल का हो गया तो काम नहीं हो पाएगा ने ने देखो यह तो कारे पढ़नाली पे है और किर्यानवन पे है है ना अब किर्यानवन में यह ऐसा हमारी मेर तो बहुत सरल थी उसी का इन लोगों ने नजाइज लाब उठाया इन लोगों ने तो यहां तक करा कि मेर साब खड़ी रही और अधिकारी बैठे रहे तो यह तो भाजपा है तो भाजपा के लोगों ने भाजपा के निताओं ने और बड़े बड़े निताओं ने जो मंत्री थे पूरा कारे करने चाहे लेकिन अब सरकार अगर गुंडा-गर्दी पर उतर आए तो आप समझे एक घरेलू मैला तो देखो बात सुनो हमारी जो मेर साप थी कोई ऐसी तो थी नहीं जैसी जो है इनके पास नेता हैं इनके पास तो सारी नेता हैं बड़ी-बड़ी नेता हैं मेरा सवाल यह है कि आखिर 2021 में गाड़ी खरीदी गई क्या बिना परमिशन के खरीदी गई होंगी मेर के नहीं ऐसा भी बहुत हुआ 2021 देखे बहुत एक नहीं आठ गाड़ियां हमने देखी आठ के अलावा भी बहुत सारी गाड़ियां देखी हमने जो की खराब होगी और एक गाड़ी कीमत मैं समझता हूं कि 10 लाग क्या असपास होगी हो सकता है कि कुछ अगर निगम पर्चेश कर रहा है टेंडर दे रहा गाड़ियां उसमें मेरे संग्यान में हैं गाड़ियां उसमें बहुत महंगी महंगी भी थी लेकिन ये तो अधिकारियों की जिम्मेदारी हैं न देखो बाट सुना। हमारब पर अकण्वनमंनेता का, या ब्रस्टाचार का, जो भी आप सोचते हैं कि हमारी जिम्मेदारी है, एक आपined कहुले तोरी पूरी भाज़पा को यहां से लेकर देरादून तक, मैं जो छोटे-छोटे हमारे भाई हैं इन से तो मैं देखो इनको तो मैं छोटे भाई हैं हमारे ये तो कल हमारे पीछे ही खड़े होते थे लेकिन मैं यहां के जो मंत्री है विदायक है और देरा दून तक एक चलेंज करता हूँ मैं कि मेरी मेरे बच्चों की मेर साब की खातों की जाच हो जाए सरकार इनकी है यहां से लेके उपर तक अधिकारी इनके है और इनके पारसद की भी जाच हो जाए मेर साब के खातों में से पांच साल में पैसा निकला ही निकला होगा हमने व्यक्तिकत तोर पे मैं अपने कह सकता हूं मैंने कम सका 25-35 प्लाट इस 5 साल के कारकाल में अपने व्यक्तिकत बेचे हैं और आप इन लोगों के पता करा लीजिए मैं बड़े नेता होगा तो कहता ही ने किसका पता कराना है भाजपा नेता होगे मैं करा ये लोग तो अकंठ पूरी पूरी भाजपा और जनता देखो कभी गलत नहीं करती जनता को पता था कि ये लोग अच्छे लोग हैं और इसलिए लगाता है पहले तीन बार चुना जनता ने दो बार निर्दली भी चुना चोथी बार हमने हमने जो है सरकार को राया हमने नगरविकास मंत्री को उनके ग्रह ग्रह छित्र में राया हमने मुख्य मंत्री को राया मुख्य मंत्री यहां तीन बार मिटिंग करके गए मुख्य मंत्री ग्रह के वार्ड में आके सभा करके गए हमने सरकार को राया सरकार को हराने के लिए कहीं न कहीं हमारा जो करम है लगातार कोई हम पहली बार नहीं जीते बहले हम छोटा चुनाओ जीते पारशत का लेकिन हम लगातार 20 साल से जीत रहे हैं तो हमारा करम देखे होगा हमारा काम देखा होगा हमारी इमानदारी देखी होगी लगातार कोई एक तो जीतने को तो लोग पाज़ पाज़ साथ बार भी जीत रहे हैं, कोई पैसा दे की भी जीत रहा है, कोई गुंडागर्दी से भी जीत रहा है, कोई अपने आकड़े बाजी से जीत रहा है, फरजी मतलब हिरा फिरी करके जीत रहा है, लेकिन हम लोगों ने तो हिरा फिर वेज़गर थे सबको हर आया लेकिन निगम में आने के बाद आप हर गए आपके लॉजिक के अनुसारी बात कर रहा हूँ कुछ करके भी साफ है चाहें किता भंडारी का कांडो चाहें और कोई और हमारे कितने ही लोगों को इन लोगोंने डराके धंकाके झो है अपनी पार्टी में सामिल कर लिया है ना कई कई लोगों को कई लोगों को पर केस कर दिया तो कोट से जीट गए वह आग Cambair लेकिन हम लोगों के उपर ना तो यह कोई case कर पाए अगर हम होते तो जितना मैं समझता हूँ हमने इनका विरोध किया जितना हमने इनका सामना किया ये एक बारनी हमको दस बार जेल भेज देते हैं दस बार case कर देते हैं मैं challenge करता हूँ बाजपानेताओं को challenge करता हूँ अगर पांच साल के कारकाल में पूरे सहर में एक भी व्यक्ति ये कह दे कि किसी party meeting के नाम पे किसी corner meeting के नाम पे किसी चुनाओ के नाम पे एक पैसा मेर सामने या मेर साब के परिवार में से किसी ने भी लिया हो ठेकेदार ही नहीं आम जंता से, वेपारी से ठेकेदार से, धारू वाले से सट्टे वाले से, प्रॉपर्टी डिलर से कोई एक पैसा भी कह दे तो आप जो कावम सजा भुगतने के लिए तियार अबी जब मैं रिपोर्टिंग कर रहा था उस दोरान विशाल गर्ग जी का स्टेट्मेंट ही आया कि ये पुरानी गाड़ियों को रख करके नई गाड़ियां खरीदी गई इस वज़े से ताकि पैसे की बंदर बाठ हो सके आरोप कहीं ने कहीं आपके उपर लगे नहीं देखो उनकी बात पे मैं जाना नहीं चाता लेकिन चलो हमने बंदर बाठ करी हम बानते हैं वो तो भाई है हमारा उसकी बात में मैं जाना नहीं चाता तो भाजपा की सरकार ने मुख्य मंतरी ने राज्यपाल ने प्रधानमंत्री उन्हों ने चूडियां पहा रखी उन्होंने चूडियां पहा रखी और यह अधिकारी क्या कररें अधिकारी और ने क्यों नहीं रोक लगाई MN आईएस बैठे हैं यहाँ पर यहाँ कोई चपड़ासी नहीं बैठे है MN अगे जो है मेर साथ मेर साथ मेर साथ तो अतनी पड़ी लिखी नहीं है वो तो एक साधारन घरलू में हिला है ना उनको तो जो है परिश्थितियों बस आना पड़ा जो है राजनीती में है ना परिश्थितिया ऐसी बनी कि पार्टी ने कहा आदेश दिया हमने निभाया लेकिन यह IES ब्रष्ट है, क्या हम ये पूछ रहा है, क्या निचे से लेके, उस फाइल पे 20 अधिकारियों के स्थाक्चर है या नहीं है? मेरा सवाल यह ब्रष्ट है, हमें तो, हमें तो, जब मेर साब आपने इमानदारी की बाते करते हुए, तमाम ठेकों पे, तमाम बातों पे रोक लगाई, तमाम जो है, जो विग्यापन के जो है, आप ये होर्डिंग देख सकते हैं, महीनों महीनों अकबार में छपा है, महीनों महीनों, और जो अपने इमानदार पत्रकार थे, उनको यहां और उसमें साक्षे है, सब कुछ है, कम से कम 10 करोड रुपे का गोटाला जो है बोल लग रहे हैं इसमें है, और सुनिया, और अधिकारी क्या कर रहा है, मेरे साब को, मूझे नि, मेरे साब को कि आपने मेरी सिकायत उपर करतो दिया है तो आखंट बिल्कुल ब्रश्टाचार में निचे से लेको उपर तक पूरी सरकार डूबी भी है मेरा सवाल ये है ब्रश्टाचार में आपके हिसाब से डूबा हुआ प्रशाशन है बीजेपी नेताओं के हिसाब से डूबे हुए आप हो सकते हैं प्रशाशन भी हो सकता है सब चीजे हैं लेकिन मैं ये कहा रहा हूँ कि जो पैसा है वो तो जनता का है पैसा जनता का है इसके बावजूद ये जो नुकसान हो रहा है गाडियों के रूप में या सड़कों पकर कूडे हैं उसके रूप में तो इसकी जिम्मेदारी किसकी बनती है और क्या ये सही है की इस तरीके से चीजे चलती रहें आप कोई गाड़ी खरीदिये तीन साल तक चार साल तक वो गाड़ी चले ना और चार साल में गाड़ी खराब करके आप सड़क पे फेक दीजिए ये आपको उचित लगता है ये बिलकुल गलत है ये लेकिन जाच करेगा कुण जाच तो सरकारी करेगे ना जब मेर साब की दस लेटर लिखे वे उन पर आस तक कुछ नहीं हुआ है ना आपको क्या प्रू भी नोट कर रहा है उसमें कि जो है नियम में ऐसा नियम और ऐसा है उसके बावजूद उन सड़तों को नजर अंदाज करके और अधिकारी जो हैं फिर साइन कर रहे हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं सरकार का जो है इन्वाल्मेंट है सरकार का उनको खुली छूट दी भी है कि आप करो हमें माल दो आप कुछ भी करो हमें माल दो नगर निगम में जो कुड़ा सड़कों पर होता है या जो कुड़ा खुले में होता है उसको गाये खा रही है उसको गाये खा रही है इसके जिम्यदारी कौन लेगा गलत है गलत निगम प्रशाशन की या नगर निगम के मेयर की जिमेदारी नहीं बनती है? नहीं देखो बास सुने, जब तक वो थी तब तक गाई निम्हाती थी कुडा? तब बहुत जादे रोक लगी भी تी बहुत जादे उस समय की स्थिति में और आज की स्थिति में जमीन आसमान कंतर है आज जगे जगे नए नए कुड़े के धेर लग गया है बड़े बड़े जो है स्थानों पर सुबह से लेकर साम तक और जो कुड़े के धेर लग रहे हैं उस पे मैं आपको कहना चाओंगा उसमें भी तमाम तरह की बंदर बाठते हैं वो कुड़ा ऐसी नहीं अब किस अप चाओन सेथा है मैर साब के यह जग IT रहे है गाही में 괜찮 Waar आज तो डस मही जी के हाथ किसी Congressi ने बांद रखे क्या इनके जो I.S. बैठे में दिकारी इनके हाथ मेर साब ने बांद रखे या असोक सर्मा ने बांद रखे अरे असोक सर्मा तो वो चीज है जो जिसने लगातार चले इनको सुईकार करा और जनता ने जो है अपर हमेशा असोक सर्मा आसिरवाद रखा चाहे वो कितने से बड़े से बड़े लोग आए और जो हमारे छोटे भाही है ये तो देखो एक लालच में इनको सिखाया भाह है कि तुम असोक सर्मा के खिलाब बोलो कल कोई पर sell टेक होना नहीं टीकट फिर भीकना है यह सब जो है सब हमारे साथ हमारे पीछे कहड़े होंगे और पहले कितने है? असोक सर्मा जिंदावाद और मेर साथ जिंदावाद यह जितने भी है ना यह किसी का नहीं होना इनमे यह टिकट तेय होचुगा पैसे बैसे चलना है काम. कुछ नहीं होना इनका. किस पाटी की बात कर रहें? भाजब्ड पान्रा कांग्रेस मेहुत हैं. विनर है? भाजब्ड होगा में टिकट बिखेगा हैं तो कॉंघड़ेस में नहीं बिखेगा. में निर्धिलियू मेर साब तो पाड़्द सद रही सब्सक्राइब presets आख भार निर्धिलिय भौण को मेर निर्धिलिय जीतना तब जाकर वो अन्य की Norm करना वे मैं कई रहा है हम भी सबह्य भीयान चलाते हैं और दस मिनिट में इतनी से जगे में और बारा आदमी जड़ू लगा रहें तो ऐसे सोचता पकवड़ा मनता है स्वास्ता पकवड़ा हम बनाते हैं महीना महीना बनाते हैं अपनी जेब से पैसा लगाते हैं अपनी जेब से कुड़ा उठवाते हैं और स्वेम खड़े रहते हैं पूरे के पूरे दिन देखे एक सबसे बड़ी बात कि जब 9-10 महीने हो गए हैं 9 महीने तो इसके बाद जिम्मेदारी प्रशाशकों की है प्रशाशक ने पुरे जिम्मेदारी अपने हाथ में ले ली है और इसके बाद अगर कोई आववेवस्ता फैल रही है तो क्या प्रशाशक मेर के उपर आरो अधिकारियों के पास जो पैसा आता है गायों के लिए चारा की वहस्ता करना बागी सारी वहस्ताओं के लिए क्या वो पैसा एक्चुल में गायों के लिए लगता है ये भी अपने आपने सवाल है कौन है दोशी और किसको आप बरी करेंगे वो आप कॉमेंट सेक्शन में ह में जरूर बता दिजिए और ऐसे ही reporting करते रहेंगे, ground की reports आपको बताते रहेंगे, देखते रहिएगा The News Vala Network, धन्यवाद